एक मनीशा नाम की लड़की थी अपने घर के पास वाले गाउ में एक स्कूल में पढ़ने जाया करती और तीन हफते से मनीशा हर दिन लेट पहुंचा करती टीचर उसे डाट दी, उसे पनिश्मेंट देती चौते हफते मनीशा स्कूल आई ने तो सारे लोगों ने सोचा कि उसे डाट पढ़ती थी, पनिश्मेंट मिलती थी शायद इसलिए उसे स्कूल आना बंद कर दिया हो लेकिन बाचवे हफते फिर से मनीशा अपनी क्लास में दिखाए दी आज मनीशा सबसे पहले पहुंची थी क्लास में टीचर ने क्लास में गुस्ते ही, पहले तो उसे सजा दी क्योंकि वो एक हफते तक का स्कूल नहीं आई थी लेकिन फिर उसकी पीट थब तपाते हुए शाबाशी भी दी कि देखा, डाट और पनिश्मेंट का असर देखो आज तो जल्दी आई हो तुम मनीशा ने पूरी क्लास के सामने कहा कि टीचर मैं कुछ कहना चाहती हूँ टीचर ने कहा बेलकुल मनीशा ने बात करना शुरू किया, कहा कि मुझे मेरी मा ने पाल पोस कर बढ़ा किया मेरे कोई भाई या बहन भी नहीं और पांच हफ़े पहले मेरी मा काफी बिमार होका थी उन्हें हॉस्पिल में एड्मिट किया और घर पर खाना बना कर उन्हें पहुंचा कर फिर में स्कूल आया करती थी और इसलिए लेट आया करती थी मैंने काफी कोशिश की लेकिन मेरी मा को बचा न सकी पिछले हफ़ते मेरी माँ चल बसी थी और इसलिए मैं स्कूल ना सकी आज मैं जल्दी इसलिए आई हूँ क्योंकि नहीं तो खाना बनाना था और नहीं किसी को हस्पिल में तोंचा कर आना था और अपसे मैं हर दिन जल्दी आ जाया करूँ ये कहकर मनीशा अपनी जगा पर तो बैट गई लेकिन क्लास में किसी की भी आँख कोरी नगची थी टीचर भी अपने आपको अंदरी अंदर कोसे जा रहे थी अर्थात कब-कब ऐसा होता है क्या हम किसी सब पूछ बैटते हैं आपके शादी नहीं होई अबता अब के बच्चे नहीं है कब तक ये खटारा गारी चलाओगे नौक नहीं लगी अबता हम तो पूछ बैटते हैं लेकिन उसके दिल पर क्या बीखती होगी कहीं इंसेंसिटिव तो नहीं होते जा रहे हैं अर्स किया है कि एक भी दिन ना निभा सकेंगे वो मेरा किरदार एक भी दिन ना निभा सकेंगे वो मेरा किरदार वो लोग जो मश्वरे देते हैं